नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, rajasthan pti Bharti 2022 का ऑनलाइन आवेदन फॉर्म कैसे भरा जाता है उसके बारे में स्टेप बाय स्टेप जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। अगर आपको भी pti भर्ती 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरना है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले या फिर ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने से पहले आप सबके लिए दो जरूरी सूचना। पहली सूचना तो यह है कि देखिए, इस वीडियो में मैं आपको केवल और केवल ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने के बारे में जानकारी दे रहा हूं। अगर आपको pti भर्ती 2022 के बारे में डिटेल से जानकारी लेनी, यानी टोटल पोस्ट कितनी है, एग्जाम कब होगी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, तो देखिए इसके लिए हमने एक अलग से वीडियो बना रखा है। चाहो तो आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हो rajasthan pti भर्ती 2022 ज्ञान कामना। तो देखिए आपके सामने हमारा ये वीडियो आ जाएगा। इस वीडियो के अंदर हमने टोटल जानकारी दे रखी है। वैसे इस वीडियो का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों दूसरी जरूरी जानकारी, दूसरी जरूरी जानकारी ये है कि देखिए ये जो ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने की जो डेट रहेगी, वरना फिर आप बार बार कमेंट करोगे, तो आप ये जो ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है 23 जून से लेके 22 जुलाई 2022 तक वो भर सकते हो। तो लास्ट डेट यानी 22 जुलाई 2022 से पहले पहले आपको ये आवेदन फॉर्म भरना है। हो सकता है कि डिपार्टमेंट के द्वारा उसके बाद डेट बढ़ा दी जाए, वो एक अलग बात है। उसके बारे में जैसे कोई नया अपडेट आएगा तो आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। चलिए आवेदन फॉर्म भरना शुरू करते हैं। तो दोस्तों आवेदन फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपके पास अपने खुद की एक SSO ID होनी चाहिए, क्योंकि ये जो आवेदन फॉर्म है केवल और केवल SSO ID के द्वारा ही भरा जाएगा, चाहे वो राजस्थान का कैंडिडेट हो या फिर राजस्थान के अलावा किसी दूसरा स्टेट का है वो रहने वाला हो। अगर आपके पास पहले से SSO ID है तो उसके द्वारा आप फॉर्म भर सकते हो। अगर आपके पास पहले से SSO ID नहीं है तो आप अपनी एक नई SSO ID बना लीजिएगा। अगर आपको ये नहीं पता है कि नई SSO ID कैसे बनाई जाती है तो इसके लिए भी हमने एक अलग से वीडियो बना रखा है। चाहो तो आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हो SSO ID कैसे बनाएं, तो आपके सामने हमारा ये वीडियो आ जाएगा। इस वीडियो में डिटेल के साथ आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। अब मान लीजिए दोस्तों आपने SSO ID बना ली। SSO ID बनाने के बाद आपको SSO ID के लॉगिन पेज पे आ जाना है, जो कि कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे नजर आएगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको SSO ID डालनी है, पासवर्ड आपको डालना है, ये नंबर दिया गया इस बॉक्स में आपको यहाँ पे डाल देना और फिर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो आप अपनी SSO ID में इस तरह से लॉगिन हो जाओगे। अगर आपने पहले से अपने SSO ID में कोई एप्लीकेशन ओपन की है तो देखिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे पुरानी वाली एप्लीकेशन आपको नजर आएगी। अगर आप पहली बार या फर्स्ट टाइम में SSO ID open कर रहे हैं तो देखिए कुछ इस तरह से एप्लीकेशन या वेबसाइट के लिंक आपको यहाँ पे नजर आएंगे। अब pti भर्ती 2022 का ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने के लिए आपको यहाँ पे एक रिक्रूटमेंट पोर्टल का लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए मैं आपको जूम करके वो दिखाता हूँ। ये है इस तरह का रिक्रूटमेंट पोर्टल।
आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों, मेरे केस के अंदर या मेरी SSO ID में आप यहाँ पे देख सकते हो ये सबसे फर्स्ट में शो हो रहा है। आपके केस में शायद ऐसा नहीं होगा। अगर आपको फर्स्ट में शो नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे अल्फाबेट यानी ABCD के हिसाब से आर के ऊपर आप थोड़ा सा नीचे वो सर्च कर लेना, नीचे जाके आपको यहाँ पे मिल जाएगा। लेकिन आपको रिक्रूटमेंट पोर्टल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लेकिन यहाँ पर भी देखिए आपको दो रिक्रूटमेंट पोर्टल नजर आएंगे, एक आ रहा है रिक्रूटमेंट पोर्टल और दूसरा आ रहा है रिक्रूटमेंट स्टेक टू। ठीक है, तो आपको केवल रिक्रूटमेंट पोर्टल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, न कि स्टेक टू वाले पे। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो देखिए कुछ इस तरह से रिक्रूटमेंट जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे तीन सेक्शन दिखाई देंगे, my application, notification, ongoing recruitment. आपको ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट के सबसे लास्ट में देखिए आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा physical training instructor direct recruitment 2022 RSSB, और इसी के आगे आपको अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिल जाएगा। इस लिंक पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों फॉर्म भरने से पहले एक जानकारी और देना चाहूंगा। देखिए ये जो फॉर्म है मैं आपको अपने कंप्यूटर के द्वारा भर के दिखा रहा हूं। चाहो तो आप ये फॉर्म है आप अपने मोबाइल से घर बैठे आराम से भर सकते हो। बस शर्त इतनी सी है कि आपके पास ऑनलाइन पेमेंट करने की कोई भी सुविधा हो। इसके अलावा एक और जरूरी जानकारी, जब भी आप pti भर्ती 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरना शुरू करोगे तो उससे पहले आपको OTR का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। OTR का मतलब है one time registration. One time registration के बगैर आप ये फॉर्म ही नहीं भर सकते। अगर आपने अभी तक वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो यहाँ पे देखिए आपको डायरेक्ट लिंक वो मिल जाएगा वन टाइम रजिस्ट्रेशन। इस पर क्लिक करके आप अपना वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। अगर आपको ये नहीं पता है कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है तो देखिए इसके लिए भी हमने एक अलग से वीडियो बना रखा है। चाहो तो आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हो OTR bye ज्ञान कामना। तो देखिए आपके सामने हमारा इस प्रकार का ये वीडियो आ जाएगा। इस वीडियो में मैंने OTR को लेकर बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी दी है। और इसके अलावा हमारे एक ये भी वीडियो है अपना राज स्कूल है राज गुरु जी का, इसके अंदर मैंने बेसिक जानकारी दी है। दोनों ही वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक बार OTR में गलती हो जाएगी तो आपको काफी परेशानियों का सामना वो करना पड़ सकता है। और वैसे इन सभी वीडियो का लिंक है आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए फॉर्म भरना शुरू करते हैं। डायरेक्टली आपको अप्लाई now वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन नजर आएगा फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से एक फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। इसके अंदर ये तीन चार स्टेप हैं जिनको आपको कंप्लीट करना है। बेसिक डिटेल है, पर्सनल डिटेल है, क्वालिफिकेशन है, आइडेंटिफिकेशन है। सबसे पहले यहाँ पे डिटेल आ रही है या स्टेप आ रही है बेसिक डिटेल। अब देखिए बेसिक डिटेल के अंदर आपकी खुद की जो डिटेल है यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएंगी। ये ऑटोमेटिक इसलिए है क्योंकि आपने OTR का रजिस्ट्रेशन किया था और OTR के अंदर जो भी आपकी इंफॉर्मेशन थी यहाँ पे ऑटोमेटिक है वो आ गई है। अगर यहाँ पर किसी प्रकार की कोई गलती है यानी आपके OTR में किसी प्रकार की कोई गलती है तो OTR को आप अपडेट है वो कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए कुछ बेसिक सी जानकारी है, कोई ज्यादा खास जानकारी नहीं है। यहाँ पर आपका नाम, पता, एड्रेस की आपको यहाँ पे जानकारी देनी है और इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने देखिए इस तरह का एक नोटिफिकेशन आएगा और इसमें पूछा जा रहा है कि आपने जो मोबाइल नंबर और मेल आईडी दी क्या वो सही है।
अगर सही है तो आप येस कर दीजिएगा, आपकी स्टेप कंप्लीट हो जाएगी। सेकंड नंबर की स्टेप आ जाएगी पर्सनल डिटेल वाली। इसके अंदर आपको अपना एड्रेस पता है एक बार फिर से आपको यहाँ पे डालना होगा। सबसे पहले राष्ट्रीयता आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। इसके बाद यहाँ से आपका जो स्टेट है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप राजस्थान के निवासी हैं तो राजस्थान को सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके अलावा राजस्थान के अलावा किसी दूसरे स्टेट के रहने वाले हैं तो आप अपने आवश्यकता के अनुसार कोई भी स्टेट है सिलेक्ट कर लीजिएगा। और इसके बाद यहाँ से आपका होम डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। और इसके बाद यहाँ पे आपका जो गृह ब्लॉक है, होम ब्लॉक है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ से आपकी तहसील सिलेक्ट करना है, यहाँ से आपका अपना गांव है वो सिलेक्ट करना है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे एक चीज पूछी जा रही है, पूर्व स्थापित, यानी अगर आप दूसरे देश से आके इंडिया में बसे हो तो आपको येस करना, वरना आपको यहाँ पे नो करना है। और वैसा शायद ही कैंडिडेट यहाँ पे होगा। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आगे की जो स्टेप आती है स्पेशल कैटेगरी या विशेष श्रेणी, और विशेष श्रेणी या फिर स्पेशल कैटेगरी में फर्स्ट स्टेप आती है, क्या आप भूतपूर्व सैनिक है। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आपको यहाँ से येस करना है, अगर नहीं है तो नो कर दीजिएगा। लेकिन अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं और येस करते हैं तो देखिए सर्विस स्टेटस में आपको दो ऑप्शन नजर आएंगे। एक तो आ रहा है एनओसी, अगर आप फिलहाल डिपार्टमेंट में हैं तो आपको एनओसी लेनी पड़ेगी, उसकी डेट आपको डालनी पड़ेगी। इसके अलावा यदि आप रिटायर्ड कर्मचारी हैं तो आपको पीपीओ नंबर और डेट है वो डालनी पड़ेगी। चलिए मैं यहाँ पे नो करता हूँ। इसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या आप उत्कृष्ट खिलाड़ी हैं, अगर हो तो येस कर दीजिएगा, नहीं हो तो नो कर दीजिएगा। अगर आप हो तो आपको येस करना है। और जैसे आप यहाँ पे येस करोगे तो देखिए येस करने के बाद आपको दो ऑप्शन नजर आएंगे, एक आ रहा है नेशनल, एक आ रहा है इंटरनेशनल। अब आप पे जो भी लागू होता है, अगर आपने नेशनल खेल खेला है तो इसको सिलेक्ट करना है, अगर आपने इंटरनेशनल खेल खेला है तो आपको इसको सिलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे नेशनल वो सिलेक्ट कर रहा हूँ। अब इसको जैसे मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया तो यहाँ पे ये पूछा जा रहा है क्या आपने किसी टूर्नामेंट में भाग लिया है, तो आपको यहाँ पे येस करना है। अगर आपने टूर्नामेंट में भाग लिया है तो टूर्नामेंट का प्रकार कैसा था, इंडिविजुअल था या फिर टीम प्लेयर था। तो चलिए मैं यहाँ पे टीम प्लेयर को सिलेक्ट कर लेता हूं। अब मेडल का प्रकार कौन सा है, अब आपको कौन सा मेडल है वो मिला है, तो आप अपने आवश्यकता के अनुसार जो भी है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको अपनी संस्था का नाम लिखना है, ठीक है, और खेल का नाम आपको लिखना है और भागीदारी का वर्ष आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। आपके पास ये जानकारी होनी चाहिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक जानकारी आपको देना चाहूंगा, ये जानकारी आपको तभी फिल करनी है जब आपके पास सर्टिफिकेट अवेलेबल हो, क्योंकि कई बार ऐसी फेक जानकारियां कैंडिडेट है वो डाल देते हैं यहाँ पे ताकि हमें आरक्षण मिल जाए, नौकरी मिल जाए। तो आपको फेक जानकारी नहीं डालनी है, क्योंकि फॉर्म तो आप भर दोगे, एग्जाम भी आप दे सकोगे आसानी से, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। लेकिन जैसे ही डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन की प्रोसेस चलेगी तो उस समय आपसे सर्टिफिकेट मांगा जाएगा, अगर आपके पास है तो वेरीफाई हो जाएगा, वरना आपको रिजेक्ट है वो कर दिया जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे नो कर रहा हूँ, ये तो केवल आपको समझाने के लिए मैं बता रहा था। चलिए इसके बाद यदि आप कोई एनसीसी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे येस करना, वरना आपको नो करना है, ठीक है। यदि आप कोई भूतपूर्व कैदी हो तो आपको येस करना, वरना आपको यहाँ पे नो कर देना है। इसके बाद क्या आप मौजूदा राज्य सरकार के कर्मचारी हैं और वो भी स्थायी, अगर आप राजस्थान गवर्नमेंट के किसी भी डिपार्टमेंट के स्थायी कर्मचारी हैं तो आपको यहाँ पे येस करना है। और येस करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको संबंधित डिपार्टमेंट का नाम वो लिखना पड़ेगा। मैं यहाँ पे नो कर रहा हूं, आप पे लागू होता तो कर दीजिएगा।
चलिए अगली स्टेप के अंदर दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या आपके पारिवारिक वार्षिक आय ढाई लाख से कम है? अगर वो कम है तो आपको यहाँ पे देखिए येस करना है। एक बार मैं यहाँ पे नो करता हूँ। जैसे आप यहाँ पे येस करोगे तो देखिए इस तरह से एक नोटिफिकेशन आएगा, फिर से आपको यहाँ पे येस करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन ढाई लाख से यदि आपकी वार्षिक आय कम है तो यहाँ पे दो जरूरी जानकारी आपको देना चाहूंगा। पहली जानकारी तो ये है कि यदि आप ढाई लाख से कम यहाँ पे आय करते हो तो आपके पास ढाई लाख से कम होने का इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए। और ये अभी नहीं, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस चलेगी उस समय आपके पास मौजूद होना चाहिए, क्योंकि डिपार्टमेंट इसे चेक करेगा। इसके अलावा यहाँ पे दूसरी खास जानकारी ये है, यदि आप यहाँ पे देखिए वार्षिक आय ढाई लाख से कम करके यहाँ पे येस करते हो तो यहाँ पर आपको आवेदन फीस में भी छूट मिलने वाली है, चाहे आप कैंडिडेट राजस्थान के हो या फिर किसी दूसरे स्टेट के रहने वाले हो। तो ध्यान रखना यहाँ पे आपके पास इनकम सर्टिफिकेट होना जरूरी है। गलत जानकारी आपको नहीं देनी है। सौ पचास रुपए में किसी प्रकार का कोई फर्क है वो नहीं पड़ता है, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एडिशनल कैटेगरी या अतिरिक्त श्रेणी के बारे में पूछा जा रही है। अगर आप पे लागू होती है तो आप किसी बॉक्स में टिक है वो लगा दीजिएगा, नहीं है तो आप इसे खाली छोड़ दीजिएगा। इसके बाद आप सबके लिए, सभी pti साथियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी देखिए, do you want sports mark benefit as per advertisement, यानी विज्ञापन के अंदर जो भी यहाँ पे स्पोर्ट्स कोटा को लेके जो आरक्षण का बेनिफिट अगर आप लेना चाहते हो तो आपको ये डिटेल फिल करनी है। अब क्या-क्या फिल करनी है ध्यान से देख लीजिएगा। Do you want sports mark benefit, जी हाँ मैं लेना चाहता हूं, क्योंकि आपके पास ये सर्टिफिकेट तो है ही, क्योंकि आप pti भर्ती के लिए जा रहे हो। इसके बाद स्पोर्ट्स पर्सन टाइप कैसा है, डिस्ट्रिक्ट का है, इंटरनेशनल है, नेशनल है या फिर स्टेट है, अपनी आवश्यकता के अनुसार आपने कौन सा खेल खेला है, डिस्ट्रिक्ट लेवल का खेला है, राज्य लेवल का खेला है, राष्ट्रीय लेवल का खेला है या अंतरराष्ट्रीय लेवल का खेला, सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर एक बार नेशनल है वो सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन नेम, यहाँ पे आपका जो संगठन था, ठीक है, जिसके थ्रू आप खेलने गए थे, उसका नाम आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। स्कूल गेम के थ्रू गए थे या नेशनल और inter zone level sports academy के द्वारा किए गए थे, तो जो भी आप पे लागू होता है इसे सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए नेम ऑफ टूर्नामेंट या चैंपियनशिप सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आप पे लागू होता है, ठीक है। स्पोर्ट्स का नेम आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ से आपका जो गेम है वो गेम का नाम दोस्तों आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। काफी सारे गेम दिए गए हैं, आप अपने आवश्यकता के अनुसार है सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। अगर इंग्लिश में नहीं समझ में आ रहा है तो देखिए हिंदी में कन्वर्ट कर लीजिएगा। आजकल गूगल बाबा चल रहा है, कोई स्पेलिंग अगर आपको नहीं समझ में आ रही, वैसे देखिए सीधे साधे गेम के नाम है, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए मैं यहाँ पे कोई भी खेल है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ मेरी आवश्यकता के अनुसार। यहाँ पे मैं कबड्डी है वो सिलेक्ट कर रहा था, कहाँ गई है कबड्डी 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 कबड्डी, हाँ ये रही कबड्डी, ठीक है। इसके बाद पोजीशन क्या थी आपकी, यहां से आपको पोजीशन सिलेक्ट वो करनी है। आपने पार्टिसिपेट किया था या सेकंड पोजीशन थी या थर्ड पोजीशन थी या फिर विनर थे, ठीक है, किस तरह से था तो सिलेक्ट कर लीजिएगा अपने आवश्यकता अनुसार कि भैया हम विनर थे, सेकंड विनर थे, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों ये सारी इंफॉर्मेशन कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपकी ये स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगी। अगली स्टेप आ जाएगी जहां पे आपको अपने क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पे जानकारी देनी है। और सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे वैसे तो देखिए ऑटोमेटिक आपकी क्वालिफिकेशन आ जाएंगे अगर आपने पहले SSO ID के थ्रू कोई भी अपना फॉर्म भरा है, ठीक है। अगर आप पहली बार भरने जा रहे हैं तो आपको अपनी क्वालिफिकेशन डालनी पड़ेगी। और यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर एक टिक आ रहा है रेड मार्क के अंदर, ठीक है, और यहाँ पे आपको टिक लगाना है। और टिक लगाने का मतलब यही है कि जब भी डिपार्टमेंट चाहे, मैं सीधी सादी भाषा में आपको बता रहा हूं कि आपसे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट मंगवा सकता है, तो आपको ये टिक लगाने पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे मेरी SSO ID में पहले ही यहाँ पे एजुकेशन वो आ चुकी है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपके केस में नहीं आ रही है तो देखिए आप यहाँ इस तरह से स्क्रीन को पॉज करके देख सकते हो कि किस प्रकार की डिटेल भरनी है। सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए आपकी जो एग्जाम नेम यहाँ पे आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे देखिए जिन जिन सीरियल नंबर के आगे स्टार मार्क लगा हुआ वो कंपलसरी है, ध्यान रखना, वो डिटेल आपको भरनी पड़ेगी, उसके बगैर आप ये फॉर्म नहीं भर सकते, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए आपको सब्जेक्ट का नाम आपको लिखना है, यानी टेंथ में आपका कौन सा सब्जेक्ट था। तो यहाँ पे देखिए मैंने एज ऑफर किया है, तो एज ऑफर का मतलब है कि बोर्ड के द्वारा जो हमें ऑफर किए गए हैं या जिस स्कूल को जिन सब्जेक्ट की मान्यता मिली हुई है उस समय, वो सारे अवेलेबल हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास के आपको जो भी मेन जो सब्जेक्ट है, ऑप्शनल जो सब्जेक्ट है, केवल उन्हीं की डिटेल आपको डालनी है। कंपलसरी जो सब्जेक्ट है जैसे हिंदी, इंग्लिश, इनकी डिटेल आपको डालने की कोई आवश्यकता नहीं। इसके बाद अगर आप ग्रेजुएट हो तो आपको डिटेल डालनी है। यहाँ पे आपको बोर्ड का नाम और यूनिवर्सिटी का नाम आपको डालना है, अपने रोल नंबर आपको डालना है, रिजल्ट कैसा था, परसेंटेज था या सीजीपीए था, कैसा था, ग्रेड था, सिलेक्ट कर लीजिएगा। साल कौन सी थी, यहाँ से आपको अपनी साल है वो सिलेक्ट कर लेनी है, कौन सी साल में आपने पास की थी, ग्रेड कितनी आई थी, यहाँ पे आपको टोटल परसेंट है वो लिख देना है। चलिए इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए सीरियल नंबर चार के अंदर आपको यहाँ पे आपने कौन सा कोर्स कर रखा है, बीपीएड हो, सीपीएड हो या डीपीएड हो, सिलेक्ट कर लीजिए जो भी आप पे लागू होता है। फिर उसकी डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी है, सब्जेक्ट कौन से थे, बोर्ड का नाम क्या था या यूनिवर्सिटी का क्या नाम था, रोल नंबर आपको डालने हैं, परसेंटेज आपको यहाँ पे डालनी है। ये डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ पे आना है। अगले स्टेप में यहाँ पे पूछा जा रहा है डिबार डिटेल्स, बहिष्कृत करने का विवरण। यदि आपको पहले किसी भी एग्जाम के अंदर यहाँ पे बहिष्कृत किया गया है, निकाला गया है, आप अपराधी दोषी तो है, तो आपको यहाँ पे येस करना, वरना आपको यहाँ पे नो करना है। मेरे केस में मैं इसे नो कर रहा हूँ। इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे हमने एक एजुकेशन क्वालिफिकेशन की डिटेल सही तरीके से नहीं भरी, तो चलिए मैं भर देता हूँ। चलिए मैंने डिटेल भर दी, फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, तो आपकी स्टेप कंप्लीट हो जाएगी, नेक्स्ट स्टेप आ जाएगी। और नेक्स्ट स्टेप के अंदर दोस्तों आपको अपने आइडेंटिफिकेशन के बारे में जानकारी देनी है, और इसका मतलब है कि यहाँ पे आपको अपनी फोटो अपलोड करनी है और अपना सिग्नेचर अपलोड करना है। अब देखिए मेरे केस में पहले से ही फोटो है वो ऑटोमेटिक आ चुकी है, वो इसलिए आई क्योंकि हमने पहले SSO के द्वारा कोई फॉर्म भरा था तो ऑटोमेटिक फोटो इसने उठा ली। आपके केस में अगर ऐसा नहीं है तो देखिए यहाँ पे आपको इस तरह से आपको ब्राउज का ऑप्शन है वो मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। लेकिन फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने से पहले खास जानकारी देखिए, फोटो की जो मैक्सिमम साइज है वो 100 के बी होनी चाहिए और मिनिमम जो साइज है वो 50 के बी होनी चाहिए। इससे कम होगी तो भी अपलोड नहीं होगी और इससे ज्यादा होगी तो भी अपलोड नहीं होगी। और सिग्नेचर की जो साइज है मिनिमम 20 के बी और मैक्सिमम यहाँ पे 50 के बी होने चाहिए। चलिए मैं एक बार फोटो है वो जल्दी से यहाँ से अपलोड कर लेता हूँ। फोटो अपलोड करने के बाद या सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे एक बॉडी मार्क डाल देना है, ठीक है। ये कंपलसरी नहीं है, अगर आपके शरीर पर कोई भी प्राकृतिक पहचान चिन्ह है तो उसे डालना है, प्राकृतिक डालना है, कृत्रिम आपको नहीं डालना है। कृत्रिम का मतलब कोई चोट वोट का आपको नहीं डालना है, लिख दीजिएगा इंग्लिश में, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सभी स्टेप कंप्लीट हो जाती हैं और सभी स्टेप कंप्लीट होने के बाद आपका फॉर्म का प्रीव्यू है कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। अभी फॉर्म कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी आपको इसकी डिटेल चेक करनी है। अगर इसमें दी गई जानकारी सभी सही है, एक बार आप अच्छी तरह से इसे वेरीफाई कर लेना और वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए फाइनल सबमिट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब दोस्तों फाइनल सबमिट करने से पहले यहाँ पे एक जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए जब तक आप इसका ऑनलाइन पेमेंट नहीं करोगे तब तक ये फाइनल सबमिट नहीं माना जाएगा, भले ही आप यहाँ से इसे फाइनल सबमिट कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे जानकारी खास ये भी है, देखिए फिलहाल यहाँ पे फीस स्टेटस में आप देख रहे हो यहाँ पे कोई भी जानकारी नहीं आ रही है और लिखा आ रहा है नोट सबमिटेड येट, ठीक है। और यहाँ पे अंगूठे का निशान डाउन नीचे की तरफ आ रहा है और रेड कलर का आ रहा है। जब आपकी यहाँ पे देखिए पेमेंट सक्सेसफुली हो जाती है तो आपके अंगूठे का निशान ग्रीन कलर का हो जाएगा और ऊपर यहाँ पे देखिए अंगूठे का निशान ऊपर की ओर हो जाएगा और यहाँ पर आपकी जो फीस की डिटेल है वो भी आपको नजर आएगी, जो कि आगे मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। चलिए आपकी डिटेल सारी कंप्लीट है तो फिर आपको यहाँ पे ये जो डिक्लेरेशन है बॉक्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फाइनल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर मान लीजिए आपके फॉर्म में किसी प्रकार की कोई गलती रह जाती है तो आपको अपडेट वाले लिंक पे या ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो अब आपकी वही स्टेप ओपन होगी जो फिलहाल हम एक एक करके फॉर्म भर के लेके आए हैं। सभी को बार बार आपको सेव करना पड़ेगा और फिर से आपको यहाँ पहुंचना पड़ेगा। चलिए फाइनल सबमिट करते हैं। फाइनल सबमिट करने के बाद यहाँ पे देखिए एक बार फिर से आपको नोटिफिकेशन दे रहा है, आपको फिर से फाइनल सबमिट करना है। और देखिए यहाँ पे आपके सामने एक चालान या ट्रांजैक्शन नंबर आ गया टेम्पोररी, जिसे एक बार संभाल कर आप रख लीजिएगा। और यहाँ पे आपकी जो आवेदन फीस है वो भी देखिए आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे पे फीस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ओके पे आपको यहाँ पे क्लिक करना, फिर पे आपको ओके पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए आपको पेमेंट गेटवे पे ले जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कई बार ऐसा होता है कि टाइम भी लग सकता है नेटवर्क दिक्कत या सर्वर दिक्कत के कारण, तो यहाँ से देखिए आपको पेमेंट का मोड है वो मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे बाय डिफॉल्ट नेट बैंकिंग है, अगर आपके पास नेट बैंकिंग की सुविधा है तो इसे आप सेलेक्ट है वो कर लीजिएगा। इसके अलावा देखिए आपके पास यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आ रखा है, यहाँ से भी आप इसे पेमेंट कर सकते हो। देखिए यहाँ पे पेटीएम से all credit card, net banking है, पेटीएम वॉलेट है, ठीक है, किसी से भी आप यहाँ पे कर सकते हो। मैं यहाँ पे नेट बैंकिंग को सेलेक्ट कर रहा हूँ।
इसके बाद जो भी आपका बैंक है यहाँ से आप सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। मैं इसे सिलेक्ट कर रहा हूँ। पे नाउ वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद देखिए ये आपको जो आपका बैंक है उसके लॉगिन पेज पे आपको ले जाएगा और लॉगिन पेज पे ले जाने के बाद आपको यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड आपको डाल देना है। लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपके अकाउंट की डिटेल आपको यहाँ पे दिखाई देगी। इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद फिर से देखिए आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगी, जो आपके बैंक अकाउंट के अंदर लिंक है उन पे एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। ओटीपी डालने के बाद आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करोगे तो आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। देखिए ऊपर आपको यहाँ पे सक्सेसफुली वो नजर आएगा। अब देखिए दोस्तों आपका पेमेंट जब सक्सेसफुली हो जाता है तो आपको यहाँ पे 60 सेकंड का वेट करना है और 60 सेकंड या तकरीबन एक मिनट के लगभग है वापस ये SSO ID portal पे है, जो रिक्रूटमेंट पोर्टल है उस पर रीडायरेक्ट हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों मान लीजिए आपका पेमेंट है आपके बैंक अकाउंट से कट गया और कटने के बाद भी आपका जो फॉर्म है वो फाइनल सबमिट नहीं हुआ है। अगर फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं हुआ है तो फिर आपको दोबारा अपना पेमेंट है वो वेरीफाई करना पड़ेगा। वो कैसे, आगे मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। ये जो पोर्टल है ऑटोमेटिक अपने पोर्टल पे, जो रिक्रूटमेंट पोर्टल पे है उस पर रीडायरेक्ट हो जाएगा। अगर ये एक मिनट के लगभग ये रीडायरेक्ट नहीं होता है तो देखिए वैसे तो ये होने लग गया ऑटोमेटिक, तो आपके सामने जो पेमेंट रिसिप्ट है वो नजर आएगी। अब देखिए यहाँ पे तो आपके जो एप्लीकेशन नंबर है आपको यहाँ पे नजर आ जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे दो ऑप्शन आपको नजर आएंगे। एक आ रहा है यहाँ पे देखिए प्रिंट फीस रिसिप्ट, यानी यहाँ से आप अपना जो चालान जमा करवाया उसकी रिसिप्ट आप पे प्रिंट कर सकते हो। और नीचे यहाँ पे देखिए प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म, तो यहाँ से आप फॉर्म है वो भी प्रिंट कर सकते हो। अब देखिए मैं यहाँ पे एक बार फीस है वो प्रिंट कर रहा हूँ और फॉर्म कहाँ से प्रिंट करेंगे आगे आपको मैं बताऊंगा, दूसरे तरीके से भी मैं आपको प्रिंट करके वो दिखाऊंगा। पहले फीस है वो प्रिंट कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरह की फीस है और यहाँ पे देखिए प्रिंट का ऑप्शन आ रहा है और मैं यहाँ पे डायरेक्टली प्रिंट के लिए दे देता हूँ और पीडीएफ फाइल है वो सेव कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैंने पीडीएफ फाइल में सेव कर लिया। अब ये तो ना तो ये देखिए पीछे जा रहा है, ऑप्शन आ रखा है बैक टू SSO ID और होम, तो आपको होम पे क्लिक करना है क्योंकि अभी तो हमें फॉर्म है वो भी प्रिंट करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको माई एप्लीकेशन का सेक्शन मिल जाएगा और आपका जो भरा हुआ फॉर्म है आपको यहाँ पे नजर आएगा। और यहाँ पे देखिए व्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन नजर आता है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपका भरा हुआ फॉर्म आपको नजर आ जाएगा। यदि आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो गया है और आपका फॉर्म सक्सेसफुली भर गया है तो यहाँ पे देखिए आरपीसी का लोगो आपको यहाँ पे नजर आएगा और यहाँ पे देखिए बार कोड आपको नजर आएंगे। तो बार कोड आ जाते हैं तो इसका मतलब यही है कि आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो गया और आपका फॉर्म भी फाइनल सबमिट हो चुका है। अब देखिए दोस्तों हमने पहले भी बात की थी कि जब आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा तो आपके अंगूठे का निशान ऊपर की तरफ और कलर है वो ग्रीन कलर का हो जाएगा। तो ये देखिए ग्रीन कलर का हो चुका है और यहाँ पे देखिए इसका स्टेटस वो भी आपको नजर आएगा, सक्सेस हो गया, कितने पैसे हैं वो भी नजर आएगा। और यहाँ पे देखिए आपको कुछ नंबर है, रसीद नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएगी।
दोस्तों मान लीजिए आपके बैंक अकाउंट से पैसे कट गए, लेकिन फिर भी आपका पेमेंट सक्सेसफुली नजर नहीं आ रहा है और यहाँ पे देखिए ग्रीन सिंबल नहीं आ रहा है, तो फिर आपको क्या करना है, वापस अपने फॉर्म पे क्लिक करना है। देखिए पीछे एक बार से मैं पीछे आपको लेकर चलता हूँ यहाँ पे होम पे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे SSO ID या जो रिक्रूटमेंट जो पोर्टल है, यहाँ पे देखिए जो माई एप्लीकेशन का जो सेक्शन है, यहाँ पे आपका जो फॉर्म है यहाँ से उठ के यहाँ आ जाएगा, आप देख लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए लिखा पे नाउ। अब इसका मतलब ये है कि इस फॉर्म का जो पेमेंट है वो कंप्लीट नहीं हुआ है, तो पहले आप अपना पेमेंट है वो कंप्लीट कीजिएगा। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि आपके अकाउंट से पैसा कट गया और पैसा कटने के बाद मान लीजिए आपका फॉर्म फिर भी फाइनल सबमिट नहीं हुआ और फिर भी आपको यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन आ रखा है, तो देखिए फिर आप जैसे इस पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको लिंक ऑप्शन दिखाई देगा। देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा वेरीफाई और कैंसिल पेमेंट। जब आप इसे वेरीफाई करोगे तो आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा यदि आपके बैंक अकाउंट से पैसा कटा है। तुरंत नहीं होगा, एक घंटे दो घंटे का वेट कर लीजिएगा, फिर भी नहीं होता तो 24 घंटे का वेट कर लीजिएगा। 24 घंटे के बाद आप अपना पेमेंट है उसे आप वेरीफाई कर लीजिएगा, आपका काम कंप्लीट है वो हो जाएगा। एक बार इसे मैं कैंसिल करता हूं, यहाँ पे बैक चलता हूं, ठीक है, ओके पे मैं क्लिक करता हूं यहाँ पे। और अब देखिए दोस्तों यहाँ पे पीछे चलता हूं होम पेज पे। मान लीजिए आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाता है और फॉर्म कंप्लीट होने के बाद आपको फॉर्म डाउनलोड करना है, तो व्यू एप्लीकेशन वाले फॉर्म पे आपको क्लिक कर देना है, तो आप अपना फॉर्म है आसानी से डाउनलोड है वो कर सकते हो। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो इस तरह से आपको फॉर्म दिखाई देगा, प्रिंट का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इसको आप प्रिंट है वो कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से अपन pti भर्ती 2022 का ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भर सकते हैं, शायद आप समझ गए। अगर फॉर्म को लेके किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो यार, इस वीडियो को लाइक जरूर करना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना ताकि यार उनकी भी हेल्प हो जाए। और जो साथी हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन है उसे जरूर ऑन कर लेना, ताकि इस भर्ती को लेके जब भी कोई नया अपडेट आएगा तो इसकी जानकारी मैं वीडियो के माध्यम से अपने चैनल के द्वारा वो जरूर देने वाला हूं। तो चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन है उसे जरूर ऑन कर लेना। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।